हेलो बच्चों तो अब शुरू करते हैं आगे का लेक्षेयर जहां में लास्ट क्लास में फोड़ा था उससे आगे तो उसमें क्यूशन करता हूं मैं कि यह कोई एक लाइन चार्ज है माले कोई वायर है यह शाद आपके लिवन नई चीज़ें इसको बताना भी पड़ेगा कोई बात नहीं इस चार्ज की जो लंबाई ये वायर भी हो सकता कोई भी लीनियर चार्ज को अभी एक्स्प्रीन करता हूं बटा इसकी जो चार्ज डिंसिटी है वो है लेमडा कुलांब पर मीटर और यहां से आर दूरी पर एक कोई पॉइंट चार्ज रखा है क्यों आपको बताना है इस प फिजिकल टू की क्यों निक्यू टू बाई आरे स्कॉर बेटा वो फॉर्मला वैलिट था सिर्फ किसके लिए पॉइंट चार्ज के लिए लेकिन यह तो कॉंटिवियस बॉड़ी है एक्स्टेंडड बॉड़ी है तो उसके लिए फॉर्मला यूज नहीं कर सकते कुछ पंडा इंटू और चार्ज और इसके बीच की दूरी होगी आर प्लस ल बाई टू तो अब इनके बीच के जो एलेक्ट्रोस्टाटिक फोर्स आई वो कितनी आगी के क्यों एंटू टू बाई आर प्लस ल बाई टू का हूल्ड़ स्कूर तो बेटा यह बील्कुल गलत बात क्योंकि center of mass का concept तो होता है बट center of charge का कोई concept नहीं होता no concept of center of charge center of charge नामक कोई concept नहीं है यह बात ध्यान रठना तो यह गलत है ठीक बात है और वो ऐसे भी गलत है कुकि वो जो फॉर्मला जो आपने पढ़ा था भेकुल्स लोगा भाला, वो सिर्फ point charges के लिए valid था, तो फिर इसको किस तरह करे, इसको question पर वापसे साओंगो, उससे पहले मुझे क्या पता होना चाहिए, मुझे charge distribution का पता होना चाहिए, charge distribution on continuous bodies, जो भी continuous bodies है, उस पर charge distribution तीन टाइप का हो सकता है भीटा, पहला जो charge distribution है that is linear charge density मैं बिसे कि अब charge density की बात करता हूँ charge density ये charge density क्या क्या हो सकती linear charge density इसको बैटा मैं lambda से denote करूँगा जो second type का जो charge density है that is surface charge density इसको हम denote करूँगा sigma से और last one is volume charge density इसको represent कर रहे हैं rho से तो इसको एक एक करके discuss करते हैं सबसे पहले बात करते हैं linear charge density की linear charge density lambda तो बैटा linear charge density का मतलब क्या हुआ कि when charge is distributed टिस्टिर्विटेड अलॉंग दल लेंथ जब भी चार्ज लेंथ के अलॉंग डिस्टिर्विटेड होगा वहाँ पर linear charge density की बात करेंगे for example if charged on wire कोई वायर आगया कोई राट आगयी इस तरह की जो linear лишь भाडिजन मानले की कोई वायर है इस पर इस तरह से चाद्टू जो लेंग्ठ के यह यह बात मी आएगा है मानले कि आप नोग जाजagles दें सिपर चाहर का मतलब क्या है इस टोटल चार्ज दिवाइडिड बाइट निहां कि उस वाइर पट कि यह जो अपने वाइर लिया ता इस पर और इसका टोटल चार्ज क्यों है तो टोटल चार्ज तो क्यों आ गया और यह लह लागे तो पटे यह जो चार्ज डेंजिटी है यह वेरिएबल भी हो सकती हैं यह यहां से मैं एक बात बोसक्तों कि इसके यूनिट तो क्या होगी कुलांब पर मीटर तो एफ पहली बात इफ लेमडा इस कॉंस्केंट पटेल्ट लेमडा कॉंसेंट होने का का मतलब क्या हुआ कि चार्ज डिस्ट्रीबिशन इस युनिफॉर्म अभी चार्ज डिस्ट्रीबिशन इस युनिफॉर्म होने का मतलब क्या है चार्ज डिस्ट्रीबिशन इनिफॉर्म होने का मतलब यह है कि माल लिया कि मैंने एकस मीटर लेंद कहीं से रिकाट लूं तो उस पर चार जाएगा वह भी हार प्राट पर आना चाहिए याझि एकस में यहां से काट लूं यहां से काट लूं और उस पर जब मैं टोब्तल चार देखूं वह जबे सेम आएगा इस तरह का तो distribution होगा उसको uniform distribution कहा जाएगा तो यहां पर आपको total charge देखना है क्यों तो आपको क्या करना पड़ेगा लेमडा multiply by उसकी total length लेकिन यह बात को तब valid है जब लेमडा constant था अगर क्या हो जाए कि एफ लेमडा is not constant अगर नहीं होगा तो उसकेश में क्या करेंगे integration का सारा लेना पड़ेगा को एक element मानूंगा यानि कि तो टोटल चार्ज आएगा डैट विल इक्वल टो इंटीग्रल लेमडा डी एल इसकी मदद से हम करेंगे जैसा कि यह वाला क्योशन था इसको भी ऐसे करना पड़ेगा में तो टोटल चार्ज आएगा ताट विल इकल टू इंटीग्रल लेमडा डी एल तो देखो अभी सर्फिस चार्ज उस पर दुबारा से आएंगे पहले यह वाला जो क्योशन है जो भी हमने जहां से शुरुआ कि थी आज की एक लास की वहां पर उस क्योशन के एक बर निप्टा देते हैं फिर आगे चलेंगे देखो कि मुझे क्या मानना पड़ेगा एक एलिमेंट मानना पड़ेगा मैं कहता हूं कि यह लो यह मैंने एक छोटा सा एलिमेंट ले लिया जिसके विर्थ डी एक्स है और इस पर चार् कर लिया जिए भी पॉजिटीव चार्ज आप यह भी पॉइंट चार्ज होगा है यह वाला जो है इस चार्ज पर इधर फोर्स लगाएगा डी एफ तो यह जो फोर्स डी ओ और ऐसे जितने भी एलिमेंट्स होंगे सब कि जो फोर्स के डारेक्षन न वो इधर ही है तो उसम इस dq की value क्या होगी, lambda into dx divided by x square, अब हमने बात की तोटल चार्ज के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहांको तो uniform है, q is equal to lambda into उसकी length, lambda और इसकी length क्या है, dx, तो अब अगर आपको total force चाहिए, तो इसको क्या कर दो, integrate to k q और lambda यह तो सब constant है, dx upon x square, f is equal to k lambda q, और 1 upon x square का integration minus 1 upon x, और x की value जो है, वो r से r प्लस l तक vary करेगी, आप कहोगे सरी, r से r प्लस l लिमिट कैसे आई, देखो, आप x को कहां से measure कर रहे हो, इस charge q पे और इसके elements पर, तो जो पहला element आप चलते जाओगे, यहां नहीं मिला, नहीं मिला, नहीं मिला, लेकिन जैसे ही आप इस point पर पहुँचोगे, तो आपको इस road पर पहला charge element मिलेगा, यानि कि उस time पर उस x की value होगी r, फिर आप चलते जाएए, चलते जाएए, और last में जो आप यहां k lambda q, अच्छा और यह limits अगर आप डाल देंगे तो यह one upon और solve कर लेंगे, तो one upon r और इस तरह से आजाएगा, आप चाहो तो इसको ऐसे लिख लो, k lambda q r plus l minus r, तो l over r into r plus l, यह है बेटा force आगई आपकी, यह है force आगई, ठीक है इस तरह का question कर लोगे, इस तरह में बटाए, अब यह भी तो हो सकता है ने कि lambda variable हो, lambda अगर क्या हो जाए, variable, तो उस तरह की questions को कैसे करेंगे, कि इस तरह की चीज़े आपने 11th class के अंदर, चाहे आपने center of mass में किया हो, चाहे moment of inertia निकालने में किया हो, यह सब चीज़े आप कर चुके है, फिर भी फोड़ा सा, इस question के तरह रिवाइज भी हो जाएगा, मान लो कि यह कोई rod है, इस पर positive charge है, इसकी जो charge density है, linear charge density, that is equal to lambda equals lambda not x column per meter, where lambda not is constant, lambda not constant है, और एक बात और आप तो given होगी, question में, क्या, कि x is measured, x is measured from any one end of rod, यह given होना चाहिए, वरना उससे तो question में, अलग-लग answer आएंगे, तो मैं मान लेता हूँ कि, अब यह बस में आगी, कि lambda is equal to lambda not x है, यानि कि इस बात जो charge density है, वो constant नहीं है, वो x पर vary कर रही है, तो पहले तो इसका मतलब समझे, तो जैसे जैसे x बढ़ेगा, lambda बढ़ेगा, मैं कहता हूँ कि, मान लो कि, मैं इधर से शुरू करता हूँ, यह मेरे लिए x equal to 0 है, और यह total length l अगर है, तो x equal to l है, जैसे जैसे x बढ़ेगा, lambda बढ़ेगा, lambda बढ़ने का मतलब क्या होगा, कि जो charge की value वो बढ़ती जाएगी, यह निकि आप जैसे जैसे इस rod के इस end से इस तरफ आपते जाएगे, तो इस rod पर जो charge की value है नविटा, वो value बढ़ती भी चली जाएगी, तो आप से सवाल में पुछा है, कि आपको total charge बताना इस rod पर, what is the total charge on this rod, तो बड़ा simple सा तरीका है, कि मैं यहाँ से बटा x दूरी पर चल करके, एक छोटा सा element एजूम कर लेता हूँ, यह एजूम कर लिया, जिसके width dx है, और इस पर charge dq है, तो आप बेटा dq को कैसे लिखेंगे, dq is equal to lambda into dx, अना इसकी charge density lambda और इसकी जो strip की जो लंबाई थी, वो dx थी, उससे गुणा कर दिया, तो lambda की value तो कितनी, lambda constant नहीं है न भई, lambda की value lambda not x dx, और total charge अगर आपको निकालना है, तो इसको क्या करना पड़ेगा, integrate, तो integrate करोगे तो देखें, lambda not constant आगया, x dx, और x 0 से लेके l तक चलेगा, तो यहां से आप तब इसको solve करोगे, तो अनसर आगया, lambda not l square by 2, यह total charge होगा, इस rod के उपर, यह total charge होगा, तो ठीक होटे, इस तरह से अगर को linear element आ रहा है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं, आप क्या करेंगे, पर यह आपको lambda पता हो जाएगा, वो element मान लेंगे, element मान करके, और फिर उसको integrate कर देंगे, बड़ा ही common सा तरीका आपने बहुत बार किया हुआ है पहले भी, तो यह linear charge density पे based question था, ऐसे और भी question हो सकते हैं, कुछ भी अदग में values दे सकते हैं, ठीक है, आप चाहो तो बहुत असा बहुत असा सवाल करना अगर चाहो तो आप ऐसे कर सकते हो, कि भई, यह कोई ring है, जिसका radius आ रहे हैं, और इस पर, charge distributed है, जिसकी charge density है, lambda कुलांब पर मीटर, आप से कोई पूछ सकता है, कि total charge कितना होगा इस पर, तो कोई दिक्कत नहीं, lambda into इसकी total length कितनी है, 2 pi r, तो यह answer आ गया, 2 pi r into lambda, ठीक है, तो इस तरह से बहुत basic basic से question है, इस तरह कि आप कर सकतो, कि इस question में, आपको total length देदेगा, उस पर charge पूछ लेगा, lambda देगे, कभी total charge और length देदेगा, और फिर lambda पूछ लेगे, तो वो कोई दिक्कत नहीं, बेटर note करो जल्दी से, next is surface charge density, next is surface charge density, surface charge density में क्या हूगा, कि जो charge है, जो charge होगा, that is, that will be distributed along the surface area, now, in this case, charge is distributed over the surface area of the body, जो body है, उसके surface area पर charge distribute होना चाहिए, किस तरह से इसका कोई example अगर मैं बात करूँ, तो charge distributed over a disk, charge distributed over a disk, charge distributed over a hollow sphere, या फिर मैं बात कर लूँ, किस की plate के उपर, तो यह जो भी case है बेटा, इन सब पर जो charge है, वो outer surface पर ही लाई करेगा, अना कि अगर मैं disk की बात कर लूँ यह, तो disk पर जो charge है, वो सिर्फ कहां पर exist कर रहा है, वो outer surface पर exist करता है, तो इसको फिर कैसे बात करेंगे, कि सर सिग्मा, इसको सिग्मा से लेखेंगे, टोटल चार्ज, डिवाइड़ बाई, टोटल एरिया, टोटल चार्ज तो क्यों है, और एरिया ए है, तो इसकी unit बन गई बेटा, कुलांब पर मीटर स्कॉर, और यहाँ पर अगर आपको क्या है कि, अगर सिग्मा अगर कॉंस्टेंट है, तो टोटल चार्ज जो आएगा, डिवाइड़ बीकुल टू सिग्मा, यानि कि जो भी चार्ज रिंसिटी है, सर्फेश चार्ज रिंसिटी, उसको एरिया के साथ मल्टिप्लाई कर दिया जाए, दूसरी बात, कि, एफ सिग्मा इज not constant, हाना, एक बात पर यह हो गई, दूसरी बात कि, सिग्मा अगर कॉंस्टेंट नहीं है, तो सिग्मा अगर कॉंस्टेंट नहीं है, तो फिर क्या होगा, फिर बहीं element मानूँगा, और total चार्ज निकालने के लिए, उसको क्या गरूंगा, integral, sigma dA, यह dA क्या चीज़ है विटर, this is the area of the element, जो element आप assume करेंगे, उसका यह area है, तो इस तरह से इसको integrate करना पड़ेगा, इस पर एक question देखते हैं, for example, हमारे पास एक disk है वही, क्या है, यह एक disk है, disk of radius r, इसकी जो surface charge entity that is equal to sigma 0 r, where sigma 0 is constant, and r is measured from, r is measured from center of disk, disk, disk के center से measure किया गया है, r, तो अब इसका अतलब, यह बात समझ में आ गई है, कि sigma constant नहीं है, sigma constant नहीं है, और r के साथ vary कर रहा है, यानि कि जैसे-जैसे center से आप disk के बाहर के तरफ जाएंगे, तो जो charge वह बढ़ता जा रहा है, तो यानि कि uniform नहीं है, तो फिर आपको integrate करना पड़ेगा, और साथ integrate करना पड़ेगा, तो उसके लिए element क्या मानना जाए, तो element जदा सोचो कि आपने क्या किया था जब आपने moment of inertia निकाला था, तो उस नहीं पे आपने क्या सोचा था, या अभी भी सोच सकते हो कि disk कैसे बनी होगी, साथ disk बनी होगी, किसे, सोचो कहां से बनी होगी, तो रिंग से बनी होगी, घर में चूडी देखी होगी ना, तो बिसिकलिए ऐसे अलग-लग radius की चूडी इसको, चेंज होते हुए radius की चूडी को अगर मैं जोड़ दूं, तो वो क्या बन जाएगा, वो एक डिस्क बन जाएगा, तो डिस्क के केस में जो element लिया जाएगा, वे element होगी, रिंग, तो मैं center से, मैं क्या करता हूँ, center से, आर रेडियस पर, आर रेडियस की एक ring एज्यूम कर लेता हूँ, यह ring एज्यूम कर लिए, ये लो, इस ring का जो radius है, वो तो आर ही हो गया, ये तो ये मैं फ्रोब से डार कर देता हूँ, ताकि दिखने में आपनों को दिक्कत ना हो, तो, ये लो जी, होफफुली सभी को lecture समझ में आ रहा होगा, सभी लोग तयार ही कर रहे होंगे, अच्छे से, तो भई, यह ring आपने ले ली ही, जिसकी ये जो मोटाई है, जो weight है, वो कितनी है, वो DR है, तो आप देखो, जो मुझे formula जो अभी हमने लिखा था, उसमें मुझे क्या चीज़ चाहिए, मुझे उस area का element चाहिए, यानि कि अगर मैं बात करूँ, DA की, DA क्या चीज़ है, area of shaded element, यह जो shaded जो part है, इसका area, तो आप लोग कुछ लोग कहेंगे, कि सर इसको ऐसे कर दो ना, pi r plus dr का whole square minus, pi r का square, वो बड़ा मुश्किल सा है, उ not practically feasible, तो फिर कैसे करें, सर इसको जड़ा सोचो, कि अगर जो shaded part है, इतने इतने part को काट करके, और इसको सीधा कर दिया जाए, समय आ रही है ना, कि कोई एक मान लोगी कर रही है ऐसे, तो इसको यहां से काट कर इसको सीधा कर दो, जो आप इसको सीधा कर दो, तो आपके पा जो लेंध आई, वो कितनी आई, वो टू पाई आर आगी, यह approximation कहते है इसको, तो अब इसका जो area आएगा, वो area क्या आएगा, लंबाई, टू पाई आर, गुना में उसकी चोड़ाई, that is dr, तो यह कितना आगया, टू पाई आर, dr, यह है इसका area आगया, जो यह element था, तो अब टोटल चार्ज, इस पर जो चार्ज आपने डी को लिखा वेटा, वो कैसे लिखा जाएगा, सिग्मा डी है, सिग्मा की value क्या है, सिग्मा नोट आर, इंटू टू पाई आर, डी आर, टोटल चार्ज अगर निकालना है, तो इसको क्या करना पड़ेगा, इसको integrate करना प तो जो टोटल चार्ज आया, इस टू पाई सिग्मा नोट, आर स्कूर का integration, आर क्यूब बाई सिर्ड और लिमिट से लगा दूँगा, तो यह बन जाएगा, तो answer to this question is, टू बाई सिर्ड पाई सिग्मा नोट, आर क्यूब, यह है टोटल चार्ज आएगा, इस डिस्क के करो नोट करो वही, बढ़िया question है यह, अब जो third type का जो charge density बच गई, वो कौन से है आपकी, that is volume charge density, तो उसकी भी बात कर लेते हैं, साथ साथ, वोल्यूu, charge density में क्या होगा, कि जो charge है, सभी का idea लगी गया है, कि वोल्यूँ, charge density में, charge जो है, that will be distributed along the volume, volume, charge distribution, volume charge distribution, तो जो volume charge distribution में इसमैं क्या होगा, चार्ज इज डिस्त्रिबूटेड अलों दा वॉल्यू अलों दा वॉल्यूम ओफ बोड़ी तो ब्रड़ा जब अगर कोई भी गॉड़ी अगर ले तो हम उसको कोई भी चार्ज देते हैं तो सारे का सारा चार्ज कहा आजाता है वह आउटर सरफेस पर जाता है यूटरी पल्स जिस रहेंगे तो वो उस फोर्स को के करने को ज़ाने की कोशिश करेंगे और वह माक्सिमूं क्या होगा उसका सरफेस होगा ठीक है तो व्यंची यह जू वॉल्यूम के अंदर वॉल्यूम का कहने का मतलब क्या है was a कि इसको मैं कह सकता हूं कि ओधिन दा बॉडिक made in the body बीन बादेटी के बाहर के बाहर नहीं है बादे के अचाहिए तो अब उसके लगा रहेना चाहिए यह अगर वोलेंोम चाहिए आप कहीं पे बाथ करोगे घ्रा उसके लिए चाहा होना कि ये बॉडी मस्ट भी मस्ट भी इंसूलेटिंग और इसको मैं कह सकता हूं कि नौन कंडक्टिंग बॉडी कंडक्टिंग नहीं होने चाहिए तब भी बॉडी के अंदर चार्ज एक्जस्ट करेगा अधरवाई तो आउटर सर्फेस पर आजाएगा तो जब भी इसका एक एक एग्जामपल लेते हैं कि सॉलिड स्फेयर चार्ज डिस्ट्रिबिशन ओवर नौन कंडक्टिंग सॉलिड स्फेयर नौन कंडक्टिंग सॉलिड स्फेयर यहाँ पर बहुत काम की बात आप नोट करना बेटा कि बाई डिफोल्ट अगर कहीं पर सॉलिड स्फेयर लिखा है तो सॉलिड स्फेयर का मतलब अपने आप में क्या होता है इंस्यूलेटिंग स्फेयर यह बात ध्यान रखना अगर किसी क्योशन में सर्फ सॉलिड स्फेयर लिखा है तो आप दिवाग में आ सकती कि सर वो तो कंडक्टिंग भी हो सकता इसको लिखेंगे कैसे कि सर रोगल टू टो टल चारज डिवाइड बाइब टो टल वोल्यूम तो rho is equal to total charge q total volume यह इसकी unit क्या होगी कुलांब parameter q तो यहाँ पर एक बात क्या लेख सकते हैं कि अगर क्या है if rho is constant अगर rho तो constant है तो उस case में जो total charge आएगा that will be equal to rho into उसकी volume लेकिन अगर क्या हुआ if rho is not constant तो अगर rho constant नहीं है तो उस case में total charge निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा element assume करना पड़ेगा यह जो dv है यह क्या चीज़ है this is the volume of the element वो जो element आप assume करेंगे यह उसकी volume है तो इसको एक question के साथ discuss कर लेते हैं कि एक हमारे पास solid sphere है of radius r यह लो इस पर charge distributed है ऐसे within the body distributed of radius r इसकी तो charge density है rho that is equal to rho naught r where r is measured from center of sphere और जो rho naught है rho naught क्या चीज़ है rho naught constant है तो अब देखो कैसे इस तरह से करेंगे तो पहली बात तो यह है कि जब भी solid sphere आएगा तो उस case में element क्या माना जाएगा तो यह काम पहले किया हुआ है कि जो solid sphere है वो किस से मिल करके बना हुँगा जरा सुचने की कोशिश करें कि solid sphere बना होगा हुलो स्फेयर से कि अगर सुचना हुलो स्फेयर को अगर मैं जोडता जाओ जोडता जाओ तो ultimately क्या बन जाएगा एक solid sphere बन जाएगा तो मैं यहाँ पर element जो लेता हूँ हुलो स्फेयर लेता हूँ कैसे मैंने आर रेडियस का एक हुलो स्फेयर एजूम कर लिया भाई ना और इसकी कुछ मोटाई भी मांग ली वो मैंने यह हुलो स्फेयर जिसका विट रियार है यह element क्या है यह हुलो स्फेयर है यह बात ध्यान रखना और इस पर चार्ज हमने क्या मान लिया बी क्यू लेकिन उससे बहले मुझे इसका area पता होना चाहिए sorry volume पता होनी चाहिए तो volume का basic formula तो क्या चीज है कि सर्फेस area को multiply करतो उसकी height के साथ तो होलो स्फेयर का जो surface area होता है वो तो होता है 4 pi r square small r square रखेंगे और उसकी जो मोटा ही है वो dr है तो यह तो इसकी volume आ गई तो total charge अगर आपको निकालना है पहले तो इतने इतने पार्ट पर ही चाहिए निकाल लो जो यह body थी इस पर charge कितना होगा रो इंटू डी वी रो की value कितनी है रो 0 r और यह कितना हो गया 4 pi r square dr total charge निकालने के लिए इसको क्या कर दिया जाए इंटीग्रेट तो देखो 4 pi rho not यह तो constant आ गया integral r square हो रही कार यह r cube dr और यह जो limit जाएगी वो 0 से capital r तक चली जाएगी इसको जो आगे integrate कर रहे हो तो जो total charge आ रहा है 4 pi rho not देखो r cube का integration क्या हो गया r की power 4 by 4 और यह 0 से r तो यह total charge जो जो इस पर आया वो कितना आगे 4 से 4 cancel out हो गया भाई तो यह बन गया rho not pi r की power 4 this is the answer to this question note कर लो इस पर एक question और कर लेते हैं आप सुरही मैंने वो question कहीं देखा था यह ठीक सा लगा तो मैंने का कि चलो उसको भी discuss करें लेते हैं कि अगर अगर शुए अगर टे बात द्यान डखना है कि जो नोट्स हाब बना रहे हूं इसकी बार-बार बार इसको रिवाइज करते रहे हैं मैं लिक्के देखना है कहानी की कि यह कुणरा भार बदा रहा हूं इसको कहानी की तरह कि मत पढ़ना फीले उपक्षे से श्यूस है MARis वेसिया प्रेशन वन्हें कर रहा हूं घरनैंगर था कि मेरे पास ऐसे माझ कर दो कि इस तरहीं से र्वक मेरेक कि इच ऊफ रेडियस और पाव पुटों इस त्रहें कि क्यर्मक वे बहुत पड़ेग़ें cans Stars energy की बाथ की होगे वहाँ आप उस तुरहें के Спय्सीन वहां कहीं होगे और यहां पर बहुत मिलेगे कापस्टर में भी यहां पर भी potential निकालों के भाँ पर भी तो n drops है, ease of charge radius are, each having charge q, each having charge is equal to small q, हर एक पर इतना charge है, अब आप से पुछा है, these n drops are combined to form, a single charge, और a single drop, without any loss of charge, without any loss of charge, charge का किसी तरह से loss नहीं हुआ है, आपको बताना है, compare, the charge densities, sigma 1 and sigma 2, where, sigma 1 क्या चीज़ है, चार्ज डेन्सिटी, of single drop, before combining, जब आपने combine किया है, उससे पहले की charge density है, sigma 2 is charge density, आफ्टर combining, जब आपने उनको combine कर दी और उसके बाद की, तो एक तरह से मैं यह मान लो कि मुझे क्या निकालना है, यह तो find, ऐसे मान लो, find sigma 1 by sigma 2, यह क्या होगा, बिल्कुल ऐसे कर लेते हैं, जन्रल रिजल्ट डिजाइंग को रहूं, कुछ भी दे सकता है न, वो बाकी देखो, इसके अलावा, आपको दो ही, आपके लिए एक इस इंपॉर्टिंट है, पता खास बात, कि आपके लिए वो एन इंपॉर्टिंट है, तो देखो करते हैं जरा पहले, कि ऐसे सोचों कि पहले जब एन ड्रॉप्स थी, पहले सिग्मा बन निकाल लू, सिग्मा बन इस इकोल टू क्यों, यहां पे तू क्या चीज यही ड्रॉप्स हैं, एन ड्रॉप्स हैं, तो सारा चार्ज बाहर ही है, तो क्यू अपॉन फॉर पाई आर स्कुएर, उसका मैंने जो इच ओफ रेडियस आर, विससे तो रेडियस के ज़रॉप्स नहीं, इच ओफ रेडियस स्मॉल आर लिख रहों में उसको ठीक हैं, क्यू अपॉन फॉर पाई आर स्कुएर, जब आप सुचो कि इन सब नहीं मिल करके क्या किया, एक बड़ी ड्रॉप्स बड़ी ड्रॉप्स का रेडियस हमने मान लिया, आर, तो देखो जब इतनी सारी ड्रॉप्स मिल करके एक बड़ी ड्रॉप्स बनाएंगी, तो एक बात तो यह कि उनकी वॉल्यूम क्या रहेगी कंजरो टोटल वॉल्यूम सेम रहेगी तो पहले देखो एक इंडिवीजवल बूंद का जो ड्रॉप का जो वॉल्यूम है वो कितना है फोर बाई थ्री पाई आर क्यूब ऐसी एंड ड्रॉप्स ने मिली और उन्होंने एक बड़ा स्फेर बनाया बड़ा ड्रॉप बनाया जिसका रेडियस कैपिटल आर में वान लिया तो यहां से क्या रिजल्ट आ गया मेरे पास कि एंड इस एक्वल टू कैपिटल आर बाई स् भस पर टोटल चार्ज में क्यूं मांने था हो जो टोटल चर्ज कउयंगोंतक्तों क्या आएगा वह स्मौ Richmond एंटो स्मॉलय क्यूं आर इस्क burgere家 24ू यह 2 कैसे लिखोगी एन एक्यू डिवाइड़ बाइ फोर पाई कैपिटल आर स्क्वाइर तो ऐसे लिख दूँ एन एक्यू अपॉण अच्छा यह हो गया ठीक है मुझे तो रिश्यू निकालना नहीं एक्वेशन नमर दो अब आगे का पार्ट देखो यहाँ पर कि मुझे सिग्मा वन बाई सिग्मा टू बताना है तो सिग्मा वन को क्या लिख होगा क्यू अपॉन फोर पाई स्मॉल आर स्क्वाइर यह क्या हो जाएगा कैपिटल एन इंटू स्मॉल क्यू फोर पाई कैपिटल आर स्क्वाइर फो तेखो R by R की value विश्यक लिए हैं से क्या हो जाएगी N की power 1 by 3 एन की power 1 by 3 उसका square और into N की power minus 1 इसको मैं उपर लेया कि ऐसे लिख लेता हूँ तो sigma 1 by sigma 2 विटे कितना हो गया N की power 2 by 3 minus 1 तो N की power minus 1 by 3 और आप इसको ऐसे लिख सकते हूँ सिग्मा 1 by sigma 2 is equal to 1 upon N की power 1 by 3 यह result आपको याद रखना है या तो आप इसको ऐसे याद रख लोगो sigma 1 by sigma 2 is equal to N की power minus 1 by 3 या फिर sigma 1 by 2 sigma 2 is equal to 1 upon N की power 1 by 3 अब को कुशन में कुछ भी दे सकता है कि मेरे पास 64 ड्रॉप्स है उस पर चार्ज 18 कुलंब है यह कुलंब है जो भी मर्जी दे मुझे किसी से कुछ मतलब नहीं है अगर कुशन में कह जिए कि 64 ड्रॉप्स ने मिलकर के एक ड्रॉप्स बनाई है तो जो हमारा फाइनल अंसर आजाएगा वो कहाएगा 1 upon 64 की power 1 by 3 4 तो 1 is to 4 अंसर आजाएगा तो इस तरह से कुशन को करना है तो इस के टिगरी का कुशन आएगा उसमें आपको सिर्फ नमबर ऑफ ड्रॉप्स पर ध्यान में पहना है नोट कर लो अब बात करते हैं किसके बात कर लेंग आप बात कर लेता है अब ये तो हो गया न इस पर जो भी था आप इलेक्ट्रिक फिल्ड के बाताते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड नेक्स्ट टॉपिक इस इलेक्ट्रिक फील्ड इदेखु पहली बाग तो यह कि जो इलेक्ट्रिक फिल्ड है इस इस वेक्टर क्वांटिटीटी जो पहले इस इसके इसके क्या होगी पहले इसमझते हैं धी एक क्या चीज इसीक पहले बीक्ट्रिक फील्ड का नाम दिया fen Eisen अपने क्या सूरह Sy it is defined as the force experienced by force experienced by a unit positive test charge test charge placed at that point यह तो definition हो गई क्या कहने का मतलब है कि मान लो कि आपको इस point P पर चेक करना है कि electric field कितनी है तो कहता है यहां पर unit positive test test charge लेकर क्या हूँ test charge का मतलब क्या होगा एक ऐसा चार्ज विसलिए hypothetical concept है कि test charge का मतलब एक ऐसा चार्ज जिसका electric field बाकी के surrounding यह तो ऐसा मालो कि एक ऐसा point चार्ज जिसका electric field almost zero होगा यानि कि उसका electric field surrounding वाले जो चार्ज है उनके कोई effect है नहीं डाल देगा और unit positive का मतलब इस पर unit charge हो इस तरह से थोड़ा अजीब सा concept है बहुत कमी हो जाएगा definition में जो पता होनी चाहिए कि यहां पर आपने कोई यूनिट positive test charge रखा मानिया q naught और यहां पर आप देख लो कितनी force लग रही है तो force per unit charge है आपको क्या बताएगा बहां पर electric field e is equal to f by q naught तो यहां से मैं यह भी कह सकता हूं कि direction of electric field is same as that of force जो force की direction होगी लेकिन मुझे चाहिए क्या कि यह जो test charge है यह इसकी बहुत small होनी चाहिए approaching to zero तो electric field को basically बहुत mathematical तरीके से ऐसे define करते हैं limit q naught approaches to zero f by q यह mathematical way में इसको more precisely ऐसे हम इसको define कर देते हैं तो कुल मिला के क्या होगा e is equal to f upon q तो यहां से देखो इसकी unit क्या आगी इसकी जो unit i k s i unit वो एक तो यहां से समझ में आ रही है कि newton पर कुलाम और एक और इसकी unit है that is volt पर meter यह आने वाले classes में बात करेंगी कि volt पर meter कैसे आया तो electric field vector quantity है इसकी direction वही होगी जो की उस particular point पर force की direction होगी कैसे measure किया जाएगा सर जिस भी point पर आप electric field देखना चाहते हैं electric field measure करना चाहते हैं उस point पर unit positive test charge लाके रख दो और वह जो भी force उस पर experience आप देख जो भी force वह चार्ज experience करेगा वही उस point पर electric field होगा यह simple से बात कि कोई भी charge लाके रख दो वह जो भी force आ रही है उस पर उसको उसके magnitude से divide कर दो किसके magnitude से charge के magnitude से तो वह उस point क्या जाएगा वह electric field आ जाएगा और इसके ऐसा unit newton per column या volt per meter हो गई यह बात होगी किसकी विटा electric field की तो अब यहाँ पर अगर मैं बात देखूँ कि अभी हमने एक बात लिखी इसको ऐसे निखलते हैं कि force फोर्स एक्सपीरियंस्ट बाई फोर्स एक्सपीरियंस्ट बाई चार्ज प्लेजड इन electric field करें जब भी यहाँ पर आप लिखलो वेनेवर एक चार्च इस प्लेजड इन इलेक्ट्रिक फिल्ड इस एक्सपीरियंस्ट इस एक्सपीरियंस्ट इस एक्सपीरियंस्ट और वह बेसिकली इलेक्ट्रिक फोर्स होगी तो वह फोर्स कैसे आएगी हूँ यही से आएगी यहाँ से देखो f is equal to आप क्या लिखलो q into e f is equal to q into e तो यहाँ पर एक बात देखो कि एक बात ध्यान रखने की ज़रत है कि if charge is positive अगर charge positive है तो फोर्स कैसे लगेगी ज़र यहाँ पर देखो यह मानलो की है इलेक्ट्रिक फिल्ड की डारेक्शन है यह q charge है plus q charge इस पर force की direction लेखना है तो f is equal to q into e यहाँ कि f की direction और e की direction क्या रही तो यह बात ध्यान देखना है तो यह बात ध्यान देखना है तो फोर्स की डारेक्शन उसी डारेक्शन में होगी जिस डारेक्शन में इलेक्ट्रिक फिल्ड है लाने कि यह force होगी f is equal to q e तो यह बात ध्यान देखने है कि charge अगर positive है तो electric field of force दोनों की direction क्या आएगी same उसका magnitude q into e आएगा इसमें दूसरा part कि अगर क्या हो if charge q is negative if charge q is negative तो charge q negative होने का मतलब कि अब force को आप कैसे डिखोगे f is equal to minus of q into e और you can write minus of q e इसका मतलब क्या हुआ कि direction of e and f direction of e and f are opposite electric field और force की direction क्या है opposite तो कैसे represent करेंगे इसको इसको इस तरीक कैसे represent करेंगे भई अगर यह electric field की direction है यह तो electric field है अगर आपने यहाँ पर कोई एक negative charge रख दिया यह negative charge तो इस पर जो force की direction आएगी कि वह electric field की direction से opposite आएगी और magnitude q into e ही रहेगा तो गटा यह वाद ज्यान दखने की ज़रत है कि अगर चार्ज positive है तो electric field की direction और force की direction सेम रहेगी अगर चार्ज negative है तो electric field की direction और force की direction आपस में opposite रहेगी क्लियर है यह अब इस पर बेज कुछ questions हम करते हैं नोट कर लो देखो गई अब यह देखते हैं जराब चलो इस पर एक example एक equation में करता हूं यह बिस्टिक है कैचिज capacitor plates है यह वह positive और यह negative है तो इस reason के अंदर uniform electric field है और वह positive से negative की तरफी होता है वह यह है अब हमने symmetrically और इस plate की दूरी क्या है इस plate की लंबाई है L हमने यहां से एक charge particle जिसका mass M है symmetrical position से V not velocity से क्या कर दिया इसको project कर दिया अब हमें दो चीज़े बताना है एक तू यह बताना है कि इसका path क्या होगा पहले पार्ट क्या कर लेते हैं कि पहले इसका देख लेते हैं path क्या होगा अच्छा यह जो सब्सक्राज है न इसको यह मानलू कि यह electron है यह ज्यादा बढ़िया रहेगा क्या मानली है मैंने कि यह electron है अब देखो और यहां पर आपको एक बात और कि भी हम तू नेगलेक्ट gravity ग्रेविटी को भी नेगलेक्ट कर रहा हूं तो यह जो चार्ज पार्टिकल है जैसी इलेक्ट्रिक फिल्ड में आएगा तो भाई क्या होगा यह negative चार्ज है और इंट्रिक फिल्ड इंगलेक्ट लगना शुरू हो जाएगा क्यूकी इंटु ए क्या होगा उपर की डारेक्शन में फोर्स लगना शुरू हो जाएगा दाट इस क्यों टू ए तो इस मोशन को अगर देखा जाए तो यह टू डाइमींशन देखरो एकसेस के अलॉंग अगर पार्टिकल की इनिशल वलस् freed देखुँ तो वो कितनी है वो वी नॉट है यॉएक्स के अलॉंग कोई इनिशल वलोस्िटी नहीं दे गई है को सुबूसरी वात कि viens एकस आईकसिस के अलॉंग कोई फोर्स नहीं direction में ही है तो वो acceleration कितनी होगी भाई मुझे रखता है force तो कितना लग रहा है Q into E और उसको उसके mass से divide कर दिया यह acceleration आ गया along y axis अब आगे बात करों कि x axis के along अगर acceleration नहीं है तो किसी भी time पर हर time पर speed क्या रहेगी speed is constant यानि कि उसकी speed को बदलने वालों को factor है इनी speed constant है तो यह जो motion होगा यह कैसा motion हो जाएगा uniform motion और आप किसी भी time पर उस particle का मानलो कि किसी भी time पर आप उस particle का x coordinate देखना चाहते हो तो x coordinate क्या हो जाएगा u x into t तो x is equal to u x की जगे क्या आप लिख दोगे v naught into t यह एक बात आवे अब y axis के along motion अगर देखें तो y axis के along यह जो acceleration बटा e b constant है q b constant है m b constant है तो यह acceleration constant है और acceleration constant है तो यह motion कैसा हो गया यह motion हो गया uniform accelerated motion और uniform accelerated motion है तो उसकी तिनों equation मैं जानता हूं मैं किसी भी time पर इसका y coordinate अगर देखना चाहूं तो मुझे कैसे लिखना पड़ेगा u y t plus half of a y t का square अब initial velocity तो कुछ थी नहीं तो यह factor तो 0 हो गया half of a y कितना है q e by m into t का square यह बात समझ में आ गई अच्छा मैं यहाँ पर अगर किसी भी time पर velocity निकालना चाहूं बेटा y axis के अलों तो क्या आएगा u y plus a y into t equal to u plus a t तो किसी भी time पर a y तो 0 हो गया और a y कितना है u y 0 हो गया a y कितना है q e by m into t यहाँ पर किसी भी time पर velocity क्या रहे कि constant है इस पिल constant हो यह बात समझ में आ गई तो अगर मैं अब इसमें सबसे पहले कर लेता हो equation of trajectory निकालते है equation of trajectory equation of trajectory का मतलब कि इसका part क्या होगा तो equation of trajectory आप जब भी निकालें तो that equation must be in the form of x and y and it must be independent of t माने कि t की कोई factor उसमें नहीं होना चाहिए वो सिर्फ x और y की बीच में relation बताएगी तो इस तरह कि जो भी question होंगी उसमें हम क्या करेंगी दो equations होंगी हमारे पास इन दोनों equation में से किसी एक equation से t की value को substitute कर दो दूसरी equation में तो पहले वाले जो यह equation है यहां से बचे टी की value आ गई है x upon v naught इस value को equation number 2 में substitute कर रहा हूं तो y is equal to half of qe by m into t का square that is x by v naught का square तो y is equal to आ गया half of qe by m और यह इदर में आया v naught का square into x x का square तो यह वाली जो equation है बिटा यह तो किसकी equation आ गया इक्र zanữ यह जो पार्टिकल आ वह पार्ट फुलो करेगा फोलो यह पैरा बोली पार्ठ dat यह जो आरा का și भाइग सिमिलर टू प्रोजेक्तर यह सारा गाल्या इसां इस वल्हजिट्रश के यह अ होती है यहां पर जी जी रखते हैं आप उसको यहां तो क्यों ही बाइन है बाकि सारा से में यह एक्वेशन आगे किसकी तो इक्वेशन आगे विच इक्वेशन ऑफ पैराबॉला इक इसमें नहीं सवाल भी पुछा हुआ है तो यह बात समया कि यह एंगल ऑफ दविशन कितना होगा एक उनसिये पूछावें कि एंगल औफ दविशन क्या होगा पहली बात तो कि angle of deviation क्या होगा कि भी actual में इसको इस path पर आपने project किया था और यह इधर से बाद निकल गया तो इधर से बाद निकल गया तो यह कितना angle deflect हो गया यही deviation कहलाएगी तो इस time पर मान लो कि इसकी speed क्या है बिटा V speed है तो अगर इसकी V speed है तो इसके इस speed के दो component होगे एक component तो क्या होगा VX और दूसरा component होगा VY तो जो VX है वो तो किसके बराबर होगा वो तो V note के बराबर ही होगा वो तो कभी change होई नहीं रहा X के along speed हमेशा constant है और VY आप लेख चुके हो VY अभी आपमें दिखा रहे है QE by M into T तो angle of division निकल का है जरे यहां से आप देखो कि आप 10 theta बराबर क्या लिख सबते हो VY by VX VY तो है QE by M into T और VX के वेलिए V note लेकिन यह T की terms में आ रहा है answer T की terms में नहीं आना चाहिए तो आप देखो कि X-axis के along जो motion है वो तो uniform है along X-axis उस particle की जो displacement है वो L displacement है V note speed के साथ है तो यह T की वेलिए वागी और यह T समय बही तो है जितने समय में यह electric field वाले reason में रहा तो जब यह बाहर निकलेगा उस ताइम तक कि कितना X के along displacement travel कर चुका होगा कितना distance travel कर चुका होगा वे L travel कर चुका होगा along X-axis तो L divided by V note यह समय आ गया इसको भी हाँ substitute कर दो तो यह answer आ जाएगा QE upon M V note into T की value है L upon V note इसको solve करने के QE L over M V note square यह answer आ जाएगा QE L over M V note का square ठीक है बही? M note कर लो next is electric field due to a point charge बड़ा यह असान सा topic है यही electric field due to a point charge due to a point charge मान लिया कि Q charge है इसके करने से आप R दूरी पर यहाँ पर क्या देखना चारे है electric field तो हमारे definition क्या है कि आप इस point पर क्या लेकर के आओ एक unit test charge लेकर के आओ तो जब आप इस charge क्यू नोट को लेकर के आए और मैं अभी मानों कि चार्ज कैसा है यह वाला चार्ज पॉजिटिव और वो तो पॉजिटिव थाई तो यह इसको रिपेल करेगा विद फोर्स F तो वो जो F की value आएगी वो क्या आएगी के क्यू क्यू आउग्र नाइख को लेकर क्या उससे डिवाइड कर दो तो एस इक्वल टूफ फोर्स कितना है के क्यू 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 नॉट बाइए प्रपोट्ट इन्तु पूएंट नुट इन्तू क्यू नॉट तो इलेक्ट्रिक फिल्ड डिटू टू एपॉइं चार्जे इस के क्यू और श्कुराइब नेकि जो इलेक्ट्रिक फिल्ड है वह इन्वर्सली प्रोपोर्श्टनल टू आर स्कुराइब इस तरह आएगा आप चाहो तो यह निए चार्ज पॉजिटिव फोर्स इधर लगी तो एק्ट्रिक फिल्ड भी इधर आएगी तो अगर चार्ज पॉजिटिव फॉजिटिव फॉजिटिव थे इलेक्ट्रिक फिल्ट इज डाइरेक्टेड अवे फ्रॉम दा चार्ज यह बात पहले भी किये यानि कि यह अगर पॉजिटिव चार्ज है तो इलेक्ट्रिक फिल्ट की डारेक्शन अवे होगी इससे मिशा इफ चार्ज इस लेगेटिव अलेक्ट्रिक फिल्ट इस डाइरेक्टेड तो इससे तरफ डाइरेक्टेड होगी यह आपका क्या होगा दिस लेट्रिक फिल्ट ड्यू तो है पॉइंट चार्ज आप इसको वेक्टर फोर में भी लिख सकते हूँ vector form देखो electric field को vector form में लेखना है तो इसका magnitude तो आपने क्या लिख लिए kq by r square इसकी जो direction है वो इसी की along है तो इसकी along मैं मानूँ है यह vector r है तो इसके along direction कौन बताएगा vector r electric field is equal to kq by r square into तो इसको अच्छा यह vector r क्या होगे है वेक्टर r divided by r electric field in vector form क्या आगिया kq by r cube into vector r यह vector form में आगिया इसी में यह चीज़ और है super position principle यह हमने पहले भी किया हुआ है वही है उसमें कोई खास बात नहीं है बहुत जादा टाइम इस पे नहीं लगाऊंगा super position principle प्रिंसीपल super position principle में क्या होगा यह क्या कहता है कि अगर मान लो कि आपकी surrounding में जितने भी चार्जिस हैं उसके कारण से आप किसी भी point P पर electric field देखना चाहते हो तो जो E net आएगा वो उस point पर जितने भी electric field आ रहे हैं उन सब का क्या आएगा vector sum आएगा जैसे वहाँ पर force के लिए बात करते थे same वही बाते यहां पर होंगी same वही बाते यहां